नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका empower of blind YouTube channel पर। गाइज़, हमारे बहुत सारे ऐसे सब्सक्राइबर यूज़र्स हैं जो कि बहुत समय से डिमांड कर रहे हैं कि भाई जॉब अलर्ट्स के लिए कोई ना कोई अपडेट लेके आ जाया करो या जॉब जो भी आती हैं उनके बारे में बता दिया करो। तो यहाँ पर मैं यार एक प्लेलिस्ट बना रहा हूँ, जो लेटेस्ट जॉब वगैरह होंगी वो आपको बता दिया करूँगा, क्योंकि यार करियर्स हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। हम लोग टेक्नोलॉजी में तो बहुत कुछ कर रहे हैं, बहुत आगे बढ़ रहे हैं, बहुत सारे ट्यूटोरियल्स हैं, बट अब जितने भी इस मतलब एक बात करें अपने करियर्स की तो हम शायद थोड़ा सा पीछे रह जाते हैं, उन पे बात नहीं करते हैं। तो आपको अब हमारे यूट्यूब चैनल के अंदर करियर्स एम्पावर ऑफ ब्लाइंड के नाम से एक प्लेलिस्ट मिल जाएगी। उसके अंदर हम आपके करियर से रिलेटेड बात करेंगे, कैसे हम अपने करियर्स को और ऊपर बढ़ा सकते हैं, कहाँ पे कौन सी वैकेंसी आ रही है, उसमें कौन कितनी वैकेंसी हैं, वो सिर्फ मैं जो विजुअली इम्पेयर्ड की कैटेगरीज़ की होंगी वो आपको मैं बताने का प्रयास करूँगा। जो भी वैकेंसीज आती रहेंगी वो आपको इन्फॉर्मेशन मैं देता रहूँगा। तो गाइज़, आज मैं बात करता हूँ State Bank of India. जैसा कि आप जानते हैं कि अपने जो गवर्नमेंट पब्लिक सेक्टर की बैंक है वो State Bank of India एक बहुत बड़ा बैंक है अपने कंट्री भारत के अंदर। तो इसमें वैकेंसी आई है क्लरिकल Post की, जो क्लरिकल Post की वैकेंसी आई है लगभग ये पाँच हज़ार से भी ज़्यादा वैकेंसी है, यानी कि लगभग पाँच हज़ार से भी ज़्यादा, पाँच हज़ार आठ वैकेंसी के लगभग हैं। तो ये आपके लिए, अगर आप एक ग्रेजुएट हैं तो आपके लिए बहुत अच्छी बात है और इन वैकेंसी में आप अपना फॉर्म डाल सकते हैं। अगर आप इसके लिए एलिजिबल हैं तो आप इसके लिए फॉर्म डालिए और आप इसका एग्ज़ाम दीजिए। इसका एग्ज़ाम जो प्री होता है और मेंस होता है, अगर आप इसे क्वालिफाई करते हो तो एक बहुत अच्छी जॉब होती है। तो आज मैं आपको कंप्लीट डिटेल इस वीडियो में बताने वाला हूँ रिकॉर्डिंग टू SBI Clerk. तो सबसे पहले मैं बात कर लेता हूँ इसकी जो डेट क्या है। इसकी जो डेट है सात सितंबर, यानी कि आज से इसकी डेट स्टार्ट हो चुकी है। सात सितंबर से लेकर सत्ताईस सितंबर तक इसके फॉर्म भरे जाएंगे। तो आप लोगों को याद रहे कि सात सितंबर से लेकर सत्ताईस सितंबर तक इसके फॉर्म भरे जाएंगे। कोई भी जो एलिजिबल कैंडिडेट्स हैं वो भर सकते हैं। और अगर इसमें फ़ीस की बात है तो जो विजुअली इम्पेयर्ड पर्सनस के लिए, वैसे तो अदर के लिए फ़ीस है, बट विजुअली इम्पेयर्ड के लिए कोई भी फ़ीस नहीं है। तो हम लोगों के लिए इसमें कोई भी फ़ीस नहीं लगेगी। जैसे कि हम अदर एग्ज़ाम्स जैसे कि I B P S clerk हो गया, उनमें हमें एक सौ पचहत्तर रुपये देने होते हैं, इसमें बट किसी भी प्रकार की फ़ीस नहीं देनी है। तो ये हमें यहाँ पे फ़ीस भी नहीं पड़ेगी। अब बात आती है कि कितना एज होना चाहिए, तो एज इसमें जो मैक्सिमम है वो आपका फोर्टी ईयर अबव नहीं होना चाहिए एज पर गवर्नमेंट रूल, क्योंकि जो फिजिकली जो हैंडीकैप होते हैं, विजुअली इम्पेयर्ड हम लोग हैं, हमारे लिए छूट होती है कि हम 40 साल तक इसका फॉर्म भर सकते हैं। बाकी मिनिमम जो है वही रहता है, सभी के लिए वही है। यहाँ अब आपको डेट क्लियर हो गया होगा कि आप की जो ये डेट है और आपकी जो <clears throat> ये क्लियर हो गया होगा। अब बात आती है वैकेंसी की, कहाँ से कितनी वैकेंसी है। तो चलिए एक बार मैं बात कर लेता हूँ। लगभग ये 5008 वैकेंसी हैं इस क्लरिकल पोस्ट में और इसमें लगभग हमारी जो विजुअली इम्पेयर्ड कैटेगरी की पोस्ट है वो 70 पोस्ट हैं। 70 यानी 70 पोस्ट हमारी विजुअली इम्पेयर्ड कैटेगरी की है और ये स्टेज वाइज होती है, अलग अलग स्टेट की, अलग अलग राज्य की अलग अलग पोस्ट हैं। तो वो मैं स्टेट वाइज आपको बताए दे रहा हूँ, आप जिस स्टेट से आते हैं वहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। आप चाहें तो अदर स्टेट से भी कर सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। इस बार SBI Clerk में एक और चीज़ notification में देखने को मिला है, अगर आपको हिंदी और इंग्लिश दो लैंग्वेज आती हैं तो आप किसी भी स्टेट से अप्लाई कर सकते हैं, बट आपकी हिंदी एंड इंग्लिश फ्लुएंट होनी चाहिए। दो भाषाएँ अगर आपको आ रही हैं तो आप किसी भी स्टेट से अप्लाई कर सकते हैं, इस फॉर्म को भर सकते हैं। तो ये भी एक बहुत अच्छी बात है। बाकी जो रीजनल लैंग्वेज होती हैं, अगर आप वहाँ से भर रहे हैं, आप वहाँ के रीजनल हैं, वो फिर आपके बेनिफिट होगा, वो तो फिर आप कर ही सकते हैं। तो ये भी एक बहुत अच्छी बात है इस बार, क्योंकि लगभग ऑलमोस्ट जो लैंग्वेज क्राइटेरिया रहता है सब में हिंदी इंग्लिश हिंदी इंग्लिश दिया ही है, तो ये एक बहुत अच्छी बात है। तो चलिए जो स्टेट वाइड वैकेंसी है वो मैं एक बार देख लेता हूँ। तो यहाँ पर मैं वैकेंसी को ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पर सबसे पहले जो हमारा स्टेट है, तो टोटल हमारी सत्तर वैकेंसी सेवेंटी आपको बता दिया। अब स्टेट वाइज देखते हैं। तो यहाँ गुजरात है, जो गुजरात में चार वैकेंसी हैं विजुअली इम्पेयर्ड के लिए, यानी अगर एक विजुअली इम्पेयर्ड एक ब्लाइंड पर्सन गुजरात से अप्लाई करेगा तो वहाँ पे आपकी चार वैकेंसी, फोर वैकेंसी हैं। अब चलिए अगले स्टेट पे चल, और कर्नाटका, कर्नाटका में भी फोर वैकेंसी हैं और मध्य प्रदेश में फाइव वैकेंसी हैं। वेस्ट बंगाल यहाँ पर सिक्स वैकेंसी हैं और उड़ीसा, उड़ीसा में दो वैकेंसी हैं। जम्मू एंड कश्मीर में एक है और हरियाणा में एक है। हिमाचल प्रदेश में एक वैकेंसी है। पंजाब में दो वैकेंसी हैं और तमिलनाडु में चार वैकेंसी हैं। पांडिचेरी में एक वैकेंसी है। दिल्ली में एक वैकेंसी है। उत्तराखंड में दो वैकेंसी हैं। तेलंगाना में दो वैकेंसी हैं। राजस्थान में तीन वैकेंसी हैं और केरला में तीन वैकेंसी हैं। लक्षद्वीप में वन वैकेंसी है। उत्तर प्रदेश में यहाँ सात यानी कि सेवन है।
महाराष्ट्र में एट है, यानी उत्तर प्रदेश से एक ज़्यादा है, आठ वैकेंसी है महाराष्ट्र में। और गोवा में एक है यानी वन, आसाम में थ्री यानी कि थ्री, अरुणाचल प्रदेश में वन है यानी एक, मणिपुर वन यानी एक, मिज़ोरम में भी एक है, मेघालय वहाँ भी एक वैकेंसी है विजुअली इम्पेयर्ड की, नागालैंड में भी एक वैकेंसी है एक सीट, त्रिपुरा में भी एक सीट है। बस तो ये हमारे सारे स्टेट्स थे जहाँ पे वैकेंसी। और गाइस आप लोग ये बात ज़रूर ध्यान देना, ये जो वैकेंसी मैंने बताया है सिर्फ और सिर्फ विजुअली इम्पेयर्ड एक ब्लाइंड पर्सन की कहाँ से कितनी वैकेंसी है वो आपके लिए बताया हूँ। अगर बाई मिस्टेक आपका स्टेट अगर कुछ छूट गया हो तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना, तो वहाँ पर मैं आपकी भी स्टेट की वैकेंसी बता दूँगा। और टोटल सत्ताईस सॉरी टोटल सेवेंटी यानी कि सत्तर वैकेंसी हैं और स्टेट वाइज आपको मैंने बता दिया है, आप जहां से अप्लाई करना चाहें कर सकते हैं। और इसका जो एग्ज़ाम होने वाला है, जो इसका प्रीलिम्स एग्ज़ाम होगा वो लगभग नवंबर में दिखाई दे रहा है, notification में होगा। और इसका जो मेंस एग्ज़ाम है, इसका जो मेन एग्ज़ाम है वो लास्ट दिसंबर या जनवरी में 2023 में होने वाला है। अभी डेट कोई नहीं लिखी है notification में कि कब होगा, बट मंथ ज़रूर मेंशन किया गया है। तो इस तरीके से इसका शेड्यूल है SBI Clerk का। इसी तरीके से मैं आगे भी जो भी notification आएंगी जॉब से रिलेटेड वो आपको मैं इन्फॉर्म कर दूंगा। और उम्मीद करता हूं कि वीडियो पसंद आया होगा। ऐसे ही वीडियोस करियर से संबंधित अगर आपको देखना है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए।